हेलो स्टूडेंट्स, आज हम बात करेंगे Habituation एंड Sensitization, जो कि आता है non-associative learning में। हमने अपने पिछले वीडियो में देखा था कि किस तरह से हम learning theories को डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। जैसे हमने किया था कि बिहेवियरिस्ट थ्योरीज हैं, कुछ कोग्निटिव थ्योरी हैं, कुछ सोशल learning theories भी हैं और कोई इनसाइट थ्योरीज हैं और फिर कंस्ट्रक्टिविस्ट थ्योरी हैं। तो ये वेरियस थ्योरीज़ की हमने कैटेगरीज की थी और फर्दर ये भी देखा था कि हर थ्योरी में, हर कैटेगरी में कौन-कौन सी लर्निंग थ्योरी आती है। आज हम बात करेंगे non-associative learning थ्योरी की, जिसमें आएगा habituation and sensitization. So here we go. सबसे पहले मीनिंग समझते हैं non-associative learning क्या होता है। Non-associative learning का मतलब है जब भी ऑर्गेनिज्म को रिपीटेडली एक ही स्टिमुलस दिया जाता है तो वो बार-बार उस स्टिमुलस को फेस करके वो रिस्पॉन्स देना या तो धीरे-धीरे बंद कर देता है या फिर रिस्पॉन्स की इंटेंसिटी और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसी को ही हम कहते हैं नॉन एसोसिएटिव। अब हम इसे नॉन एसोसिएटिव क्यों कहेंगे? क्योंकि इस टाइप की लर्निंग में there is no such type of pairing of stimulus. जैसे हमने क्लासिकल कंडीशनिंग थ्योरी में हम देखेंगे या स्किनर की ऑपरेंट कंडीशनिंग थ्योरी में भी होगा, वैसे इधर यहाँ पर कोई भी स्टिमुलस की पेयरिंग या स्टिमुलस और बिहेवियर के बीच में कोई भी इस तरह की रिस्पॉन्स बॉन्डिंग जो है वो नज़र नहीं आएगी। और non-associative learning में क्या है कि ऑर्गेनिज्म जो है it involves change in organism response to that of stimulus over time. हमें चेंज नज़र आता है रिस्पॉन्स में। ये non-associative learning जो है इसको हम फर्दर टू कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, Habituation एंड Sensitization. सबसे पहले इसमें है Habituation. Habituation का मतलब क्या हुआ? Habituation learning is a form of learning in which organism become less responsive to a repeated और कॉन्टिन्यूस स्टिमुलस ओवर टाइम। जब अगेन एंड अगेन किसी भी ऑर्गेनिज्म को हम सेम स्टिमुलस दे रहे हैं, पहले हमने उससे स्टिमुलस दिया, उसके लिए कोई individual रिस्पॉन्स कर रहा है, फिर हम बार बार वही स्टिमुलस दिए जा रहे हैं, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि जब individual वो रिस्पॉन्स देना बंद कर देगा, क्योंकि वो क्या हो चुका है, वो हैबिचुअल हो चुका है। उसको जैसे हम बोलते हैं कि एक आदत पड़ जाती है, अभ्यस्त हो जाते हैं हम किसी भी चीज़ के स्टिमुलस के, तो वही उसको यहाँ पर हैबिट हो जाएगी। स्टिमुलस हम पहले अपने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं कि स्टिमुलस क्या है। वो कोई भी इवेंट या कोई भी चेंज, ऐसा कोई भी चीज़ जिसको जो कि individual रिसीव करता है और फर्दर उसके लिए स्टिमुलस के लिए वो कोई एक्शन या रिएक्शन देता है, तो उसे हम कहते हैं स्टिमुलस, जिसे हम हिंदी में उद्दीपक भी कहते हैं। और रिस्पॉन्स जो हम प्रतिक्रिया दे रहे हैं। तो Habituation में क्या होगा कि स्टिमुलस बार-बार मिलने की वजह से एक टाइम ऐसा आएगा कि रिस्पॉन्स देना हम बंद कर देंगे।
As the exposure of stimulus continues, the organism response to it decreases, वो डिक्रीज हो जाएगा। This decrease in responsiveness is considered an adaptive process. ये जो रिस्पॉन्स देने की टेंडेंसी कम हो जाएगी, ये एक तरह का अडेप्टिव प्रोसेस है। अडेप्टेशन क्या होता है कि जब हम अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग खुद को ढाल लेते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं, तो वो होता है अडेप्टिव प्रोसेस। तो ये Habituation जो है, हैबिट फॉर्मेशन प्रोसेस है, ये एक अडेप्टिव प्रोसेस है। इसका एग्जाम्पल अगर हम करें तो सपोज़ अगर हम किसी स्ट्रीट या फिर रोड के नियर बाय हम रहने लगते हैं अचानक, तो फिर क्या होगा कि वहाँ का ट्रैफिक का शोर, लोगों का शोर, उससे हमें डिस्टर्बेंस क्रिएट हो सकती है स्टार्टिंग में। तो वो जो नॉइस है ट्रैफिक की या लोगों की, वो एक स्टिमुलस का काम कर रही है, जिसके लिए हमारा रिस्पॉन्स है कि हम इरिटेट हो रहे हैं और हमें डिस्टर्बेंस हो रही है, तो वो रिस्पॉन्स है। लेकिन मीनवाइल क्या होगा कि बार बार वही स्टिमुलस से हमारा एक्सपोजर होता रहेगा, तो एक टाइम ऐसा आएगा, स्टार्टिंग में तो हो सकता है कि हमें नींद भी नहीं आ रही है, हम डिस्टर्ब हो रहे हैं, लेकिन कुछ दिनों के बाद क्या होगा कि हम हैबिचुअल हो जाएंगे और हमारा वो जो रिस्पॉन्स है जो हम पहले दे रहे थे, धीरे धीरे वो बंद हो जाएगा। तो ये हो गया Habituation. तो हमने क्या किया, हम अडेप्ट कर लिया अपने आप को उस इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। फिर इसमें एक और हम ये भी एक देख सकते हैं एग्जाम्पल, जैसे यहाँ पर क्रो है, कोई क्रॉप है तो उसके दाने खाने के लिए, क्रॉप को खाने के लिए यहाँ पर पक्षी आ जाते हैं, जैसे बर्ड्स आते हैं। अब उनको डराने के लिए क्या किया, एक स्केयर क्रो जिसे हम कहते हैं, एक पुतले की तरह डराने के लिए यहाँ लगा दिया गया है। अब स्टार्टिंग में क्या होगा कि ये जो स्केयर क्रो जिसे हम कह रहे हैं पुतला, ये एक स्टिमुलस का काम कर रहा है इन बर्ड्स के लिए, तो इसके लिए वो रिस्पॉन्स दे रहे हैं, उनका जो फियर है, वो जो डर है, इसके लिए वो एक रिस्पॉन्स है। लेकिन धीरे धीरे क्या होगा कि वो हैबिचुअल हो जाएंगे इस चीज़ के और वो यहाँ पर रिस्पॉन्स देना बंद कर देंगे। रिस्पॉन्स यहाँ पर क्या है, उनका फियर, तो उनका फियर बंद हो गया, तो वो फिर इस पर भी बैठ रहे हैं, फिर से वो खाना दाना खाना शुरू कर दिया उन्होंने। तो ये हो गया कि they become habitual to this type of stimulus. तो यही होता है Habituation. तो हमें याद रखना है कि Habituation में क्या है कि जब स्टिमुलस के लिए रिस्पॉन्स आना बंद हो जाएगा या डिक्रीज हो जाएगा, उसे हम Habituation कहेंगे। अब है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ Habituation. सबसे पहला डिक्रीज्ड रिस्पॉन्स, ये हमने कर लिया कि जब भी रिस्पॉन्स अगर रिस्पॉन्स आना कम हो जाएगा जब रिपीटेडली स्टिमुलस को हम फेस कर रहे हैं। It is non associative, ये नॉन एसोसिएटिव है क्योंकि यहाँ पर डिफरेंट स्टिमुलाई की पेयरिंग नहीं हो रही है और बिहेवियर के साथ एज सच बॉन्डिंग जो है वो नहीं है। अडेप्टिव प्रोसेस है, it is a kind of adaptation, हम अपने आप को अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एडजस्ट करते हैं through habituation.
Specific to stimulus, habituation specific रहती है। अगर किसी एक पर्टिकुलर स्टिमुलस के लिए हमने रिस्पॉन्स देना कम कर दिया है तो वो सिर्फ उसी स्टिमुलस के लिए, नॉइज़ के लिए, अगर ट्रैफिक की नॉइज़ के लिए हम हैबिचुअल हो चुके हैं तो वो सिर्फ उसी के लिए हुए हैं। तो ये habituation process is specific to a particular kind of stimulus. Then it is reversible. ये रिवर्सिबल होगा। रिवर्सिबल का मतलब हुआ कि आ, हो सकता है कि हम फिर पीसफुल एरिया में चले गए और फिर से हम हमें शांति में रहने की आदत हो गई है। फिर अगेन अगर हमको फिर से एक शोर वाली जगह में रखा जाएगा तो फिर हमें फिर टाइम लगेगा वो Habituation प्रोसेस में। तो इसका मतलब ये हुआ कि it is reversible process. हम वापस से हमारी जो एक हैबिट फॉर्मेशन हुई थी, वो रिस्पॉन्स देना जो हमने कम कर दिया था, वो फिर से हमारा वहाँ से रिवर्स हो जाए। Dependent on factor, habituation depends on certain factors. वो फैक्टर्स कौन से हैं? क्योंकि स्टिमुलस के लिए हम हैबिचुअल हो रहे हैं, रिस्पॉन्स देना कम कर रहे हैं, तो Habituation डिपेंड करेगी कि इंटेंसिटी कितनी है स्टिमुलस की, और अगर इंटेंसिटी बहुत कम थी तो वो डिफर करेगा, बहुत ज़्यादा इंटेंस अगर स्टिमुलस मिल रहा है, ज़्यादा इंटेंस स्टिमुलस होगा तो Habituation होने में ज़्यादा टाइम लग सकता है। फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी क्या है, कितनी बार स्टिमुलस मिल रहा है, बार बार है या कभी कभी। अगर नॉइस आ रही है तो अगर कभी कभी आएगी तो फिर उसको हम Habituation नहीं कहेंगे कि Habituation प्रोसेस चल रहा है, लेकिन अगर फ्रीक्वेंटली हो रहा है तो फिर वहाँ पर Habituation जो है वो मानी जाएगी, क्योंकि वो थोड़ा जल्दी हो सकती है। ड्यूरेशन ऑफ स्टिमुलस, स्टिमुलस कितनी देर के लिए दिया गया है, अगर एक लंबे ड्यूरेशन तक स्टिमुलस चल रहा है तो Habituation पॉसिबल होगी, वहाँ पर हो सकती है। लेकिन अगर थोड़े टाइम के लिए हम उसके लिए हैबिचुअल हुए, हमने रिस्पॉन्स देना कम कर दिया, फिर दोबारा से शुरू हो गया है, तो फिर वहाँ पर Habituation होना मतलब कम होगा, उतना ज़्यादा नहीं होगा। ये और डिपेंड करती है individual डिफरेंस पे भी। कुछ लोग जो है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, वो अपने आसपास के स्टिमुलस के लिए बहुत जल्दी रिएक्ट भी करते हैं। कुछ लोगों को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जो लोग, जो इंडिविजुअल्स ऐसे हैं जो बहुत अटेंशन देते हैं, वो उन लोगों का रिस्पॉन्स भी ज़्यादा होता है, तो उनकी जो Habituation है उसको टाइम लगेगा होने में। लेकिन कुछ और मतलब कुछ सेंसिटिव भी ज़्यादा होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो ज़्यादा सेंसिटिव नहीं होते हैं, वो उनको मतलब स्टिमुलस आसपास क्या है, शोर है या कोई भी चीज़ है, तो उसके लिए उनका जो रिस्पॉन्स देने की टेंडेंसी है वो बहुत पहले ही वो कम कर देंगे। इसका मतलब ये हुआ इजी वे में अगर हम करें तो individual पे भी डिपेंड करेगा और स्टिमुलस पे भी डिपेंड करेगा कि Habituation कम होती है या ज़्यादा होती है, या जल्दी हो जाती है Habituation या लेट होगी।
ये Habituation हो गया। Next is sensitization. Sensitization जिसको हम हिंदी में कहते हैं संवेदन। Sensitization का मतलब है ये एक तरह की लर्निंग है जिसमें फिर से जो स्टिमुलस है वो बार बार दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर ऑर्गेनिज्म का रिस्पॉन्स स्टिमुलस के लिए इंक्रीज होगा। Habituation में डिक्रीज हो रहा था, Sensitization में ये रिस्पॉन्स इंक्रीज हो जाएगा। अब ये किस तरह से होगा, जैसे वहाँ पर रिपीटेडली हमें स्टिमुलस दे रहे थे तो फिर हम उसके लिए रिस्पॉन्स कर रहे थे, यहाँ पर हम स्टिमुलस के लिए ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं और बहुत कम रिस्पॉन्स है या फिर आ ही नहीं रहा है। लेकिन बार बार अगर हमको ये रिपीटेडली स्टिमुलस दिया जाएगा तो एक टाइम ऐसा आएगा that we start giving response to that stimulus. इसका एक एग्जाम्पल करते हैं, जैसे कि सपोज़ हमारे आसपास कोई आ, मतलब कीड़े मकोड़े हैं, कोई इंसेक्ट है या कोई मच्छर आ रहा है, तो फिर क्या है कि हमें वो तंग कर रहा है, इरिटेट कर रहा है, लेकिन हम उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं, हम कोई रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहे हैं। फिर वो आसपास आ रहा है, हम कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि हम इरिटेट होके, तंग होके उसको मार देते हैं। तो ये क्या हो गया कि स्टिमुलस के लिए हमने क्या किया, सडनली रिस्पॉन्स दिया। इसका एक एग्जाम्पल ये भी हो सकता है कि जैसे कई बारी कुछ लोगों के साथ कोई वायलेंस होता है तो वो स्टार्टिंग में टॉलरेट करते हैं उसे, वो कुछ भी नहीं बोलेंगे, मतलब कोई किसी भी तरह से रिएक्ट नहीं करेंगे। अगर कोई उनके साथ दूसरा वायलेंट बिहेवियर शो करता है तो वो कोई रिएक्ट नहीं कर रहे हैं, लेकिन टाइम के साथ साथ जब बार बार वही स्टिमुलस मिलेगा, उनके साथ वायलेंस होगा, तो कभी ऐसा हो सकता है कि वो अचानक से रिस्पॉन्स देना स्टार्ट कर देते हैं, यानी कि वो बैक, मतलब जिसे हम कहते हैं रिटर्न में भी वो वैसा ही रिएक्शन दे देते हैं। तो ये है Sensitization. तो Sensitization का मीनिंग क्या हुआ, it is a form of learning in which an organism response to a stimulus increases after exposure to strong or aversive event. It is opposite to habituation. ये habituation के बिल्कुल opposite है and involved an amplified reaction to a stimulus rather than decreased one. इसमें decrease नहीं हो रहा है, ये इसमें response increase हो जाएगा। <clears throat> Now the characteristic of sensitization learning. एक तो ये इंक्रीज रिस्पॉन्स है, ये हमने कर लिया कि स्टिमुलस को हम ज़्यादा रिएक्ट करने लग जाएंगे स्टिमुलस के लिए। It is also non associative like habituation. Then it is generalization. वहाँ पे हमने किया था कि वो स्पेसिफिक स्टिमुलस के लिए होगा Habituation, लेकिन Sensitization में हमारा जो रिस्पॉन्स है वो जनरलाइज होगा। मतलब एक बारी जब स्टार्ट कर दिया, पहले तो स्टिमुलस के लिए कोई रिस्पॉन्स नहीं था, लेकिन बाद में जब हमने स्टार्ट कर दिया रिस्पॉन्स देना, it means, it means we have become sensitive to that particular stimulus, तो हम उससे मिलते जुलते स्टिमुलस के लिए भी सेम रिएक्शन दे सकते हैं, रिस्पॉन्स दे सकते हैं। तो अगर सेम, अगर सिमिलर मिल रहा है, फिर कहीं और से भी वैसा ही स्टिमुलस मिलेगा तो हम अगेन वैसा रिस्पॉन्स दे देंगे, because we have become sensitive to that kind of stimulus. Now it is persistent effect, इसका इफेक्ट ज़्यादा टाइम तक रहेगा, परसिस्टेंट रहेगा। ये ऐसा नहीं है कि अभी हमने किया और फिर ये एकदम रिवर्स भी हो जाएगा जैसे habituation हो रहा था। तो परसिस्टेंट मतलब वो रहेगा, लॉन्ग लास्टिंग इसका इम्पैक्ट रहता है individual पे। फिर और, अ, ये हमने इसके कर लिए करेक्टरिस्टिक। अब ये है कि habituation and sensitization are basic form of learning and they can coexist and influence an organism behavior depending on the specific circumstances and stimuli involved. तो ये बेसिक टाइप है। सबसे पहली हमने जो लर्निंग की टाइप की थी उसमें नॉन एसोसिएटिव था और उसमें हमने कर लिया habituation एंड sensitization, जो कि किसी भी individual के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करती है। अगर हम ध्यान दें तो हम अपनी लाइफ में, मतलब डे टू डे लाइफ में भी कई बार देखेंगे कि habituation मतलब कि हम हैबिचुअल होते रहते हैं किसी स्टिमुलस के लिए और कई बार जिसको हम नहीं रिस्पॉन्स दे रहे होते हैं उसको भी हम रिस्पॉन्स देना स्टार्ट कर देते हैं। तो आज का ये टॉपिक था habituation एंड sensitization पे। नेक्स्ट हम वीडियो में पढ़ेंगे नेक्स्ट लर्निंग थ्योरी। तब तक के लिए गुड बाय। अगर वीडियो आपको पसंद आया you can like the video और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.